दोस्तो बहुत सारे student को app download नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो course भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो self study classes इस प्रकार से जब आप play store से करते हैं तो यह आपका well जो है icon उसमें लगा हुआ है है ना तो इस प्रकार से self study classes आपको search करन है और ऐसे icon में आपको app मिलने बाला है तो दोस्तो हम देखें कि play store में आपको इस प्रकार से देखेगा यह self study classes एक प्ले store में है आपको self study classes का app दिखने बाला है एह image उसमें डली है एह icon यह logo उसमें डला है अब दोस्तो इसको install करना है यहां से आप install करेंगे ठीक है अब install करेंगे तो बहाँ पर आपको number मांगेगा Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे तो सात्यों आज का session इस्टार्ड हो चुका है और दोस्तो जिन भी सात्यों ने अभी तक self study classes का app download नहीं किया है आप self study classes का app जरू download करें दोस्तो आपको क्या करना है पिले स्टोर में सर्च करना है self study classes ठीक है तो यह पूरा आपको लिखा मिल जाएगा और app आपको download कर लेना अगर दोस्तो आप हिंदी सायथ की तैयारी कर रहे हैं UK, LTE, TGT, PGT, पंजाब मास्टर केडर या पर जूनियर TET exam की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तो ए वीडियो आपके लिए है ए एप जो है self study classes के आपके लिए ठीक है तो जिन भी सात्यों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया वो जल्दी से लाइक करें और वीडियो को दोस्तो अपने मित्रों तक सेर जरू करें आज हम दुवेदी योग को पढ़ने बाले इसके पहले दोस्तो हमने भारतेंदु योग को पढ़ा आधुने काल में आज अपन दुवेदी योग को पढ़ेंगे तो जल्दी जल्दी से पटा पट से उत्तर बताएंगे दुवेदी योग नामकर्ण किया है तो किस ने किया है बताएए किसके नाम पर किया गया है एक question आपको बताना है तब आपका यहां पर बिलकुर दुबेदी योग नामकर्ण किया गया यह आपसे पूछा गया और आपने बिलकुर शही आंसर चेहन किया है कि महाबीर प्रिसाद दुबेदी महाबीर प्रिसाद दुबेदी के नाम पर दोस्तों दुबेदी योग का नाम पड़ा और महाबीर प्रिसाद दुबेदी आपको पता है कि दुबेदी योग के स्रेष्ट दोस्तों कभी लेखक माने जाते हैं और दुबेदी योग दुबेदी जो महाबीर प्रिसाद दुब दुबेदी युक का आरंभ माना जाता है 1920 से ठीक है यह आपको याद रख लेना दुबेदी युक का नाम करने महावीर पर साथ दुबेदी के नाम पर किया गया इन्होंने गद्दुर्पद दौनों के लिए खली बोड़ी में सामान बोलचाल की भासा को प्रात्मिक्ता दे इनकी बकालत की इनके द्वारा दोस्तों रचेत अनुदेतवा मौलेक अस्सी गरंत हैं और इनके प्रमुक काब संग्रे हैं काब मंजूसा शुमन काब कुंज अवला अविलाप ये सबी इनकी दोस्तों रचनाय मानी जाती है ठीक है ये चीज आपको याद रखना है अब पढ़ते हैं अंगला कॉस्चन अंगला कॉस्चन यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों सेरंधरी के रचनाकार कौन ये कॉस्चन आपसे पूछा गया तो पिलहाल यहाँ पर तो आपको उत्तर दिख रहा होगा कि सेरंधरी के रचनाकार कौन माने जाते हैं तो उत्तर आपका मैत्री शन गुप्त ये question पूचा गया है दोस्तो सेरंधरी की रचनाकार कौन है सेरंधरी की रचनाकार मैत्री शन गुप्त है एक गुप्त जी द्वारा रचित नाटक है सेरंधरी नाटक किसका है तो ये मैत्री शन गुप्त का है इनके द्वारा रचित नाटक है र सहरंधरी भी किसकी है, दोस्तों मैंतरी शनंगुपत की रचना मानी जाती है, ये आपको याद रखने ड쵹 आ? बिनमबर आपका मैंतरी शनंगुपत बिल्लकुर सही हो जायगा, ठीक है? अंगला कॉस्चन आपको यहाँ पर अप्चेहन करना है अंगला question है आपका कि कौन सी रचना आयोध्या से उपाद्याय हरियोद की है आयुद्या से मुपाद्या हरियोद ने दोस्तो खड़ी बोली का प्रतम महा काब लखा था जिसका नाम था प्रिये प्रबास आपको पता है है ना और आपसे अगर पूछा जाए कि खड़ी बोली का प्रतम महा काब कौन सा है तो प्रिये प्रबास है ना आयुद्या से मुप बिचत्र बेबााई बिचित्र बिबाई इनकी रचना जाती और उत्तर चला जाता है एकी तरफ बिचत्र बिबाई नहीं माने जाती है दोस्तो इनके तौके चोपदेवी इनकी रचना देपारी जात भी है ठीक है रसकलस भी इनका गरंत है ये अरियोद जी के गरंत माने जाते हैं इनको आपको याद रख़े ना ठीक है हाँ ये बिचित्र विवा है आपका बिलको सही ए नमबर अंगला क्वेश्चन आपको बताना है दुवेदी युक का बहताहितकार जिने ज चार बिकल्पें हमारे सामने जल्दी से बताना है आपको कि दुवेदी युक का बहत सहितकार कौनसा है जिसे कविता कामनी कांत कहा जाता है जिसे भारतेंदू प्रगेंदू कहा जाता है जिसे सहित सुदाकर कहा जाता है चार बिकल्पें दोस्तों पहला है नातुराम सर् कविता कामनी कांत भारतेंदू प्रगेंदू भारतेंदू प्रगेंदू साहित सुधाकर आधी उपादियों से जो सम्मानित किया गया वो किया गया नाथू राम सर्मा संकर, नातुराम सरमा संकर को यानि कि आपका विकल्प नमबर जो ए है वो बिल्कूर सही हो जाता ठीक है इन्हें भारतेंदू प्रिगेंदू कहा जाता है इन्हें साहित सुधाकर कहा जाता है इन्हें कविता कामनी कांत कहा जाता है एक की तरफ ठीक है दुवेदी युक्के साहित का नातुराम सरमा संकर को कविता कामनी कांत है ना भारतेंदू प्रिगेंदू साहित सुधाकर आदियुपादियों से विभूसित किया गया ये भी याद रख लेना और अंगला क्वेस्चन है बताना है आपको मैत्रिश्रंग की रचना नहीं है यानि कि आपका उत्तर डी की तरफ जाता है डी नमबर क्रिशा क्रंदन आपका सई हो जाएगा क्रिशा क्रंदन ये गया प्रसाद सुकल सनेही की रचना है इनकी अन्य रचना है प्रेयम 25 राष्ट्रिय वीना स्रिशूल हैना तरंग करुना तथा इस अभी मानी जाती हैं हैना रंग में भंग जैद्रत बद किसान बिकट भट गुरू कुल साकेत भारत भारती जंकार यसुदरा द्वापर जै भारत विश्नुप्रिया हिडिमबा सिद्राज हिंदू बैतालेक तता पंचबटी आदिये सभी रचना किसकी हैं मैत्री शन लेकिन किर्सक करंदन ये गया प्रसास सुकल सने की है है ना बोले किर्सक का करंदन गया गया तो गया प्रसास सुकल शने ही ठीक है अंगला कॉस्चन आपसे पूछा जाता है दोस्तों अंगला आपको बताना है कि मैत्री शन गुप्त की कौन सी रचना महा भारत सम्मंदी है महाभारत संबंदी कौन सी नहीं है पूछाए यहां पर तो बन बेभाव नहीं है सक्ति सेरंधरी या फिर कवश्णाहार प्रश्ण किरमांग 6 और 6 में आपको चेन करना है च्छटवी का ऐंसर क्या हो जाएगा महाभारत संबंदी नहीं है तो कौन सी नहीं है बताइए चार बिकल्प है चोता बिकल्प सेरंद्री है है ना चोता बिकल्प सेरंद्री है और दोस्तो तीन बिकल्प आपको देख रहे होंगे बन बैबाव सक्ती है ना और दोस्तो कब सहार और सेरंद्री तो यहां पर आपको इतना याद रखन जो यह सक्ती है सक्ती यह दोस्तो महाभारस संबदी नहीं है उत्तर चला जाता है विकल्प नंबर बी की देखेंगे कि मैत्री श्रंगुप्ति की सक्ती रचना महावारस सम्मंदी नहीं जबकि वन बैभाव, वक्सहार, सेरंद्री महावारस सम्मंदी रचना हैं ये भी आपको याद रखने ना अंगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है हर्योद क्रत काब्योप बन का प्रकासन बर्स क्या है बहुत बढ़िया प्रस्न है काब्योप बन का प्रकासन बर्स आपको बताना है जो भी साथी जूनियर टेट एक्जाम की तयारी कर रहे हैं जो भी सिती PGT, TGT, पंजाम मास्टर के अडर एक्जाम की तयारी कर रहे है UKLT की वो दोस्तो एप डाउनलूट कर ल classes है ना और जिन भी साथियों को कोर्स में एडवीसर लेना हिंदी साहित के दोस्तों जूनियर टेट एकजाम के मास्टर के अड़र एकजाम के तो इसकी फीस रखिये दोस्तों अभी आपको बारा सो रुपे ठीक है तो इस फीस में आप दोस्तों एडवीसर ले सकते और अपनी पढ़ाई को करमबद कर सकते हैं हर्योद करत काब्योप बन का प्रकासन वर्ट क्या है तो उत्तर चला जाता 1909 1909 यानि C नमबर हैना काब व्योप बन C नमबर 9 आपका बिलको सही हो जाएगा हरियोद करत काब व्योप बन का प्रिकासन बर स 1909 भी है और हरियोद द्वारा रचित काब है प्रिये प्रबास सभी को पता है पारी जात हैना व्यदे ही वनवास कशन सतक इनकी पहली रचना है प्रेम प्रपंच चोखे चौपदे चौपदे हैना और दोस्तों ये सारी की सारी रचना है माने जाती है इनकी अईुद्या से उपाद्याय हरियोद की अब अंगला कोश्चन आपको यहाँ पर चैन करना है किसके साहित को हम सरस्वती और इंदु में जिस प्रियोग आत्मक रूप में देखते हैं बही उस साहित का असली रूप है बारतेंदु योग दुवेदी योग छाया बादी योग या फिर आधनिक योग प्रश्ण किरमांक आपका आठ आठ नमबर आपको चैन करना है आठबा नमबर प्रश्ण किरमांक आठ में और आठ में आपका बिलकुँ सही आंसर हो जाएगा दुवेदी योग दुवेदी योग यानि बी नमबर ठीक है किसके साहित को हम सरस्वती और इंदु में जिस प्रियोग आत्मक रूप में देखते हैं वही उस साहित का असली रूप है यह आपका दुवेदी योग बिलकूर सही हो जाएगा बी नमबर आपका बिलकूर सही हो जाएगा दुवेदी युगीन उननीस्तो इस्वी से उननीस्तो अठारा इस्वी तक साहित को हम सरस्वती ए इसके ख्याती लब्द संपादक हुए ये भी आपको याद रखनी ना दोस्तों यह ना ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है अंगला कोश्चन खड़ी बोली हिंदी का आधनिक कालीन प्रतम महाकाब कौनसा है खड़ी बोली हिंदी का आधनिक कालीन प्रतम महाकाब कौ कौन सा है ऐसे भी घुमा के पूछ लिया आप से कि खड़ी बोली हिंदी का आधुने काली इन प्रतम महाकाब कौन सा है बताइए चार विकल्प हमारे पास हैं और सभी को लगबग पता है कि खड़ी बोली हिंदी का जो प्रतम महाकाब है वो महाकाब है प्रिये प्रवास कौ हरियोद, द्वारा, रचित, सत्रा सरगों का प्रवंद काब है, प्रिये प्रवास का सरप्रतम नाम ब्रजांगना बिलाप था, एस अम्पून काब संस्कृत की वर्न वरत्तों पर आधारित है, इस प्रवंद काब में करश्न की बच्पन से लेकर मतुरा प्रस्तान तक का वर ए अटल सिदान्थ था, उपर यूप्त पंग्तियां किस कृती में शंगरीत हैं, पता ये कस कृती में संगरीत हैं, बिख्यात जीबन ब्रत हमारा, कोन सी कृती में शंगरीत हैं दोस्तों, कि चार विकल्प आपको चैन करना हैं, तो, विख्यात जीवन ब्रत हमारा लोग के हिते कांत था और आत्मा अमरहे देह नस्वर के अटल सिद्दांत था वो परियुक्त पंक्तियां किस कृत्में संग्रिहीत हैं तो चार विकल्पें साकेत हैना सिद्राज भारत भारती या फिर इनमें से कोई नहीं तो अब आपका इस रचना की प्रसिद्दी के कारण उन्हें राष्ट कभी की संद्या भी दी गई ये भी आपको पता होगा है ना वो परियुक्त पंक्ति भारत भारती में संग्रीत है 1912 इसमी में रचित भारत भारती ग्रंत के लेका मैत्री शरंगुप्त हैं याद रख रहे ना मैत्री शरंगुप्त का उपनाम कभी अगर आपसे पूछा जाए तो इनका उपनाम मधुप था क्या नाम उपनाम कि इनका उपनाम था दोस्तो मधॉप किसका मैत रूप देका गज्य ना ना निए और इनका उपनाम पबसंत्य कलिगान्प आजिए तो यह उनहीं की यह झाधी चुँझानी तो छोड़ना नहीं कि कविता था तो कौन सी है उपदेस आत्मक एबम इती ब्रतात्मक कविता है है ना प्रिकृती चित्रात्मक है ना जागरान परक है या फिर नारी चितनात्मक है बताईए प्रश्ण किर्मांक आपका ग्यारा है ग्यारा में दुवेदियुक की कविता बताना है कविता है तो किस प्रकार की है या कविता की बिसेष्टा है तो वो किस प्रकार की बिसेष्टा है दुवेदी युक की कविता है तो आपका सही उत्तर हो जाएगा उपदेस आत्मक इबं इती ब्रतात्मक ताब है ना इती ब्रतात्मक यानि ये नम्मर आपका बिलकूर सही है है ना दुवेदी युक की कविताओं में उपदेश आत्मक एबम इती ब्रतात्मक प्रमुक रूप से पाया जाता है इती ब्रतात्मक का नहीं होता है दोस्तों वस्तु वर्नन है ना और दुवेदी युक को जागरन सुधारकाल किसे कहा जाता है जागरन सुधारकाल किसे कहा जाता है ठीक है तो आपको बताना है कि वो कहा जाता है दुबेदी युग को ठीक है अंगला है मैत्री शरंगुप्त ने इतिहास की उपेक्षित नारी पात्र को निम्न पुस्तक में पृतिश्टित किया है ना इति को पता है दोस्तों हैना वोले से राम के साथ तो सीता बनवास गई थी हैना लेकिन लक्षमन के साथ उर्मिला नहीं गई थी और ये इतिहास उपेक्चित नारी मानी जाती है दोस्तों हैना कि राम की सीता और राम का ब्योग तो सब ने देखा लेकिन उर्मिला और लक्षमन क का बेओ किसी ने नहीं देखा यानि कि इतिहास की उपेक्चित नारी पात्र नारी पात्र को निम्न पुस्तक में पृतिश्टित किया गया तो वो पुस्तक है साकेत है ना साकेत मैतरी श्रंगुप्त जी का महा काब है और राम काब पराधारित महा काब माना जाता है दोस्तो याद रख लेना और इसमें कितने सर्ग हैं तो साकेत में बारा सर्ग है ये भी आपको याद रख लेना ठीक है और मैत्री श्रंगुपत ने इतियास की उपेक्षित नारी पात तुरमिला लक्षमन की पतनी को साकेत नामक पुस्तक में प्रतिश्चित किया हिंदी साहित में रामचित्मानस के बाद रामकाब का दूसरा इस्तम्ब मैत्री श्रंगुप्तिकरत साकेत है और भारत भारती रंग में भंग द्वापर यसो धरा पंच बटी बिकट भट ये बिकट आया बिकट भट कई बार एक जाम में पूची गई कि रचना जंकार विश्नु प्रिया व तो क्या नाम है बताईए दुवेदी युक का एक और क्या नाम है सक्रांती काल इसे कहते हैं शंदी काल कहते हैं गद्य काल या पिर जागरण सुधार काल कहते हैं दुवेदी युक का एक अन्य नाम क्या है प्रश्न किरमांक 13 में आपको उत्तर चैन करना है दुवेदी य का एक और नाम जागन सुधार काल है यह नाम डाक्टर नगेंद्र द्वारा दिया गया जबकि डाक्टर रामकुमार बर्मा ने आदी काल को संदी काल या चारन काल लाम दिया है ना यह तो रामकुमार बर्मा की थी आचार सुकल ने आदुने काल को गद्द काल कहा एक अब दोस्तों यहाँ पर दुवेदी युगीन साहित में किस प्रिविर्टी की प्रमुक्ता नहीं है। अब दोस्तों दुवेदी युगीन साहित में किस प्रिविर्टी की प्रमुक्ता नहीं है। काप ब्रत्तात मक्ता रही तो कौनसी नहीं रही रोथू काլ्यात नहीं रही और बी नमबर आपका बिलकुर सही हो जाताए काब ब्रत्ता है अब बताना है उत्तर क्या हो जाएगा सबी लोग बताएंगे राजपूती आन की कथा है तो कौनसी है सिद्ध राज रंग में भंग पंचब टी या फिर साकेत राजपूतियान की कथा आपको चैन करना है बताइए प्रश्न किरमांग के आपका है ना यहाँ पर दोस्तों पंद्रा और पंद्रा में राजपूतियान की कथा कौन सी रही कि चार बिकल्प में से एक बिकल्प का आपको चैन करना और आपने बिलकुल सही आंसर बताया कि सर रंग में भंग की राजपूति यान की कता रही है क्यानि यानिकी बी नमensa आपका बिलकू सही हो जाएगा मेय थनी शनलगुपति इसकी रचनाकार है रंग में भंग हैना अब यहाँ पर आतें अंगला कोश्चन अपना है यहाँ पर राजपुति यान की कथा रंग में भंग हैना काब बे में समाः थै रंग में भंग काब गरंद की रचेता में त्रीश रनग अचार रामचंद शुकल ने गुप्त जी को सामंजस स्वादी कभी कहा है, रामचंद्र शुकल ने कहा, ठीक है, और गुप्त जी ने स्वयम को कोटूमबे के कभी मात्र कहा इनने भारत भारती लिखने पर महत्मा गांदी ने राष्ट कभी की उपादी दी इनके द्वारा रचे तन्य काब गरंथ हैं दोस्तों जैदरत बेद इनकी रचना है है ना किसान इनकी रचना है बिकट-भट इनकी रचना है यह सोधरा भारत-भारतीř साकेथ गुरुकुल विश्नु प्रिया की रचनाकार कौन है तो यह भी आपको याद रखिरी ना साकेथ की कथा का मुख सम् confidently किसके चरित्र विकास्तर जुड़ा है कि आपको चैन करना है करिए चार बिकल्फ हैं और साकेत का मुक्ख संबंद बताना है किसके चरित्र बिकास से जुड़ा है राम और सीता के लक्षमण और और मिला के भारत और मंडवी के या पर लक्षमण और सीता के तो साकेत की कता का मुक्ख जो संबंद है वो किसके चरित की बिकास से जुड़ा है सभी लोग लाइक जरू कर देंगे और जिन भी सातियों ने अभी तक self study classes app download नहीं किया है वो प्ले स्टोर में सर्च करें self study classes है ना और app download कर लें जिन भी सातियों को एड़िसन लेना course में हिंदी साहत हिंदी व्याकन के जहां पर आपको topic wise test भी मिलेंगे जहां पर आपको हिंदी व्याकन भी पढ़ाई जाएगी जहां पर आपको हिंदी साहत भी बिस्तरे तद्यान प्लेस्टिर की वीडियो भी आपको पढ़ाई जाएगे है ना तो साकेत की कता का मुक के संबन्द किसके चरित्र विकास से जुड़ा है तो वो जुड़ा है लक्षमन और और मिला यानि की बी नंबर आपका बिलको सही है साकेत में हम पढ़ते हैं दोस्तों कि 1931 की तो ये रचना है साकेत है ना साकेत गुपते जी की सरपसेश्ट रचना है इसे महाकाब्यो की स्रेणी में रखा गया इसकी कता साकेत को केंदर बना कर लिखी गई है ना और इसकी कता वस्तु राम और सीता का ना होकर दोस्तों और मिला और लक्षमन की है अंगला क्वेश्चन है कि मेत्रिशन गुपते द्वारा रचेत जैदरत बद क्या है महाकाब्य है खंड काब है प्रबंद काब्य है या पिर इनमें से कोई नहीं यह आपको बताना है प्रैशन किरमांग सत्तरा सत्रा का आंसर आपको चेन करना है सत्रा का आंसर क्या हो जाएगा और यहां पर मेत्रिशन गुपते द्वारा रचेत जैदरत बद क्या है क्या है क्या है क्या है खंड महा भारत के आर्जुन द्वारा जैदरत के बद किये जाने की घटना का इसमें वर्नन किया गया है है ना अब अंगला कॉस्चन आपको यहां पर बताना है कि दिवसका आउसान समीपता गगनता कुछ लोहित हो चला है ना तरू सिखा पर थी अब गरश्ती कमलनी कुल कब बल्लब की प्रभा यह कई बार पूचा गया दोस्तो दिवसका आउसान समी समीपता यह पंक्ती आपको बताना है कि यह पंक्ती किस से है दोस्तो आसू से है परिवर्तन से किसान से अप्रिये प्रवास से यानि कि किस रचना से लिया गया है बताए यह पंक्ती किस रचना से ली गई है यह बताना है प्रश्न किरमांक 18 में दिवसका आउसान समीपता है ना गगन ता कुछ लोहेत हो चला तरू सिखा पर थी अब राजती का मिलनी है ना ये क्वेस्टन कर बार आया और दिबस का औसान समीपता है इसने सत्रा सर गहे है प्रिये प्रबास में ये भी याद रख लिए ना प्रिये प्रवास आपका सई होगा प्रिये प्रवास खड़ी बोली का प्रता महा काब है ना इसमें सत्रा सर्ग है प्रिये प्रवास में ये भी याद रख लेना और ये दोस्तों किसकी रचना है अयुद्या से उपाद्या हरियोद है ना उक्ते काब पंकियों का संबंद दो दोस्तों दुबेदी युक के स्रिष्ट कभी माने जाते है अउद्या से उपाद्या हरियोद और इन्हें कभी समराट कहा जाता है किसे अगर आपसे कभी पूछा जाए कि कभी समराट किसे कहा जाता है तो अउद्या से उपाद्या हरियोद को इन्होंने दोस्तों निस्तों क नांगरी पिरचाणी सवा और साहित की सेबा के लिए इनने कभी समराट की उपादी दी गई थी हैना 1914 इसमी में रचित प्रिये प्रवास 17 सर्ग इसमें माने जाते हैं इसको आपको याद रख लिए ना दोस्तो और यहां परंगला कोस्चन आपको बताना है कि दुवेदी जी ने किस भासा को कभीता की सिंगासन से उतार कर खड़ी बोली को प्रतिष्टित करने में काफी योगदान दिया तो बताईए चार विकल्ब हैं फार्सी भासा, संस्केत भासा, ब्रज भासा या फिर पाली भासा किस भासा को उतार कर दोस्तो खड़ी बोली को प्रतिष्टित करने में काफी योगदान दिया वो ऐसे ऐसे दोस्तो कभी कौन थे ऐसे लेखक कौन थे तो वो लेखक कौन थे दोस्तो ये भी आपको पता है कि वो महावीर प्रसाद दुवेदी थे लेकिन किस भासा को उतारा था इन्होंने तो ब्रज भासा को दोस्तो सिंगासन से उतार कर कभीता के सिंगासन से उतार कर खड़ी बोली को प्रतिष्टित करने वाले जो आचार थे वो दुवेदी हैना आचार महावी पर साथ दुवेदी थे तो ये आपको याद रखने ना है कि दुवेदी जी ने ब्रजबासा को कविता की सिंगासन से उतार कर खड़ी बोली को प्रतिष्टित करने में काफी यो question क्यों बढ़ेंगे भासा के रूप में स्तापेत हो चुकी थी परंतु कविता की भासा अब भी ब्रज भासा ही बनी रही है ना चिरगाओं किस से कभी का जन्मिस्थान है या पेर शुमित्रा नंदन पंत चिरगाओं किस कभी का जन्मिस्थान है ये आपको बताना है प्रश किस कभी का जन्मिस्थान माना जाता है माखलाल चत्रवेदी का तो नहीं है किसका है बताईए और उत्तर आपका बिलकुर साही आंसर हो जाएगा कि सर चिरगाओं जिला जहां सी चिरगाओं में जन्म हुआ था राष्ट कभी महत्री श्रंगुप्त का जिनकी रचना भारत भारती के लिए 1912 ये दोस्तो 1912 की इसको याद रख लेना मैंत्री श्रंगुप्त जी का जन्म हासी जिले के चिरगाओं में हुआ था राष्ट कभी गुप्त जी के द्वारा लिखे गए काब गरंत हैं जैद्रतबद भारत भारती साके त्यासोधरा पंचबटी प्रिया याद रख लेना ये दोस्तो और माकरलाल चुद्रवेदी का जन्म मद्ध प्रदेश के कहा हुआ था होशंगाबाद जिले के बाबाई गाओं में हुआ था है ना सुविद्रा कुमारी चोहान का जन्म प्रियाग के निहालपुर गाओं में हुआ था और पंत जी क का जन्म हुआ था दोस्तों उत्तर प्रदेश है ना अलमोडा जिले में हुआ था अलमोडा जिले की कोसानी गाउं में हुआ था ये भी आपको याद रख रहे ना जो अब उत्तरा खंड में आता है अलमोडा जिला की कोसानी गाउं ठीक है अब यहां पर आपको सुमेलित करन प्रिये प्रवास रंग में भंग म्रत्युन जय या पर पत्यक बताईए प्रिये प्रवास की रचनाकार कौन है रंग में भंग की रचना किसने की म्रत्युन जय किसकी रचना है और दोस्तों पत्यक की रचनाकार कौन है चार कूट आप से दिये हैं चार कूट में से प्रिये प्रिये प्रवास तो आपने कई बार पड़ा प्रिये प्रवास यानि की दोस्तो हरियोत की रचना महाकाब है है ना 1914 में लिखा गया प्रकासित हुआ रंग में भंग तो आपको पताई है मैत्रीशन गुपते हैं ठीक है अब आपको पतेक बताना है तो पतेक की रचनाकार त ठीक है राय देवी प्रसाद पूर्ण ठीक है तो प्रिये प्रवास किसकी है हरियोद की रंग में भंग मेहत्रिशन गौपते मृत्यून जये राय देवी प्रसाद पूर्ण और पतेक राम नरेश स्रपाटी ठीक है एक किडियर इतनी चीज़ें आपकी किडियर हो गई अंग और दोस्तों मेत्री श्रंगुप्ति की रंग में भंग है ये भी आपको याद रखेना पतेक राम नरिष्टर पाठी की है ठीक है मृत्युन जय रायदेवी प्रशाथ पूर्ण की रचना कई बार पूछी गई अब दोस्तों यहाँ पर आपसे रचना काल की दरश्टी से प इनुकरम बताना है तोचैन करिए रचना काल की दरश्टी से इसका सही जो उत्तर है दोस्तों रचना काल की दरश्टी से सभी लोग वीडियो को लाइक ज़रू कर दिएगा कि यह दोस्तों आपका प्रिये प्रवास साकेत तुलशीदास और कर्षनायन कि यह माने जाती है इनके बारे में अपने यहां पर पढ़ेंगे कि प्रिये प्रवास का रचनाकाल 1914, साकेत 1931, तुलशीदास 1938, क्रश्नायन 1943 प्रिये प्रवास, अयुद्या स्यम्पाद्य हरियोत की, साकेत मैत्री शरंगुप्ति की, तुलशीदास, सूर्कांतरपाठी निराला की रचना है तुलशीदास, और क्रश्नायन द्वारिक्या प्रसाद की रचना है ठीक है, इनको आपको याद रख लिना, और दोस्तों आपको पता है, कि हिंदी में राम चरित मानस के बाद, राम काब का जो दूसरा इस्तंब माना जाता है, वो साकेत महा काब माना जाता है राम काब पर आधारती महा काब है दोस्तो इसको अपन को याद रख लिना है फिर बढ़ते अंगले कोश्चन की ओर अंगला कोश्चन आपको यहाँ पर चैन करना है अंगला कोश्चन आपको बताना है कि यहाँ पर चैन करिए यह है दोस्तो आपका कोश्चन आपको बताना ह कि करते करते तुलिसी दास भी कैसे मानस नाद हैना महाबीर का यदी उन्हें मिलता नहीं प्रसाद उक्त पंक्तियों के रचनाकार कौन है बताईए कि उक्त पंक्ति किसी करते तुलिसी दास भी कैसे मानस नाद महाबीर का यदी उन्हें मिलता नहीं प्रसाद उक्त पंक्तियों के रचनाकार आपको बताना है ये पंक्ति किसकी है ये पंक्ति आपको बताना है और ये पंक्ति है दोस्तो मैत्री श्रंगुप्त की है ना उक्त कभियों के रचना पंक्तियों के रचनाकार राष्ट का भी मैत्री श्रंगुप्त है है ना और दोस्तो मैत् इती ब्रत्तात मक्ता किस काब युग की प्रमुक विसेशता है ये क्वेस्चन तो कई बार आया इती ब्रत्तात मक्ता के बारे में आप से पूछा जाता है और जिन भी सात्यों ने अभी तक सेल्फ इस्टडी किलासेस एप डाउनलोड नहीं किया है वो आज ही दोस्तो के लिए कोर्स में अड़ी सलेना है तो फीस मात्र बारा सो रखी गई है एक साल तक बैलेड रहेगा ये आपका कोर्स है ना तो आप अध्यन कर सकते हो इती ब्रत्तात मक्ता किसी युग की प्रमुक विसेशता है उत्तर चला जाता है दुवेदी युग की है ना इती ब्रत पर है सातियों बैदेही बनवास के लिए का कौन है आपको चैन करना 25 का उत्तर आपको बताना है बैदेही बनवास और अपनने पढ़ी है दोस्तों हैना कौन कौन सी पढ़ी है पारिजात पढली क्रशन सतक पढली रसकलस पढली प्रिये प्रवास पढली बैदेही बनवा कहा जाता है ये भी याद रख लेना कभी समराट की उपादी से सम्मानित किया गया इनके लिए और दोस्तों आयोध्यास्यम अपाद्या हरियोद याद रख लेना कि दुवेदी युक की स्रिष्ट कभी माने जाते हैं बैदे ही बनबास इनकी रचना है और कई बार पूछी भी गई है आधनिक हिंदी कभीता में दुवेदी युक की सीमा बताना है दोस्तों दुवेदी युक काल क्या था इसका चैन आपको करना है सभी लोग राइट जरू कर देना सभी लोगों को राइट जरू करना है ठीक ह और दोस्तो पूरा आपको राइट यहाँ पर करना है ठीक है तो आधने के हिंदी कविता में दुवेद युक्का काल चीमा कब तक माना जाता है यह उत्तर आपको बताना है जल्दी से बताएं अनीता जी एक ही प्रेशन में थोड़ी बैठे रहेंगे अपन लोग यह ना बत कब तक माना जाता है तो वो माना जाता है उन्नीस से दोस्तो यहाँ पर बिकलपानुसार जो है वो उन्नीस से उन्नीस सो अठारा वैसे उन्नीस सो से उन्नीस सो बीस भी माना जाता है याद रख लेना चूंकि उन्नीस सो अठारा से छाया बात का उदय हो जाता है इसलिए बेकलपानु सार अपन उत्तर लगाएंगे 1900 से 1918 यानि की डी नंबर ठीक है इसको याद रख लेना अंगला कोश्चन इन में से कौनसा कभी दुवेदी युग का है ये प्रशन किरमांग 27 का आंसर बताना है दुवेदी युग का कभी कौनसा है ये बताइए बद्री नारण स्कल सनेही दुवेदी युग का कभी कौन सा है चार बिकलप है Help Study Classes एप जरू डाउनलोड करना है आपको सात्यों है ना और आपको विस्तरे तद्यान पढ़ना है ट्रिक से पढ़ना है टॉपिक बाइस टेस्ट भी लगाना है तो एक ही कोर्स में आपको ये सब कुछ मिनने वाला है मात्रे कोर्स आपको बारा सुरुपे में दोस्तो एड दुवेदी युक के कभी माने जाते हैं कौन गया परसास सुकल सनेही जे इनको अपन को याद रख लेना है और यहाँ पर दोस्तो याद रख लेना है बद्री नारण चोदरी की बात करें तो इनका पूरा नाम था बद्री नारण चोदरी प्रेम घन है ना और दोस्तो हुआ था 1865 में आपको पता होगा है ना राधा करणदास का 1865 में बारतेंदु युक के ये कभी मान जाते हैं जबकि गया प्रसास सुखल सनेही 1883 यानि कि ये दुबेदी युक के कभी मान जाते हैं इनको भी याद रख लेना जस्बंत से हैं तो आपको पताइए इनकी भास बूशन रचना है और रीतिकाल के कभी हैं ठीक है अब अंगला क्वेश्चन है चौपट चपेट और मैंक मंजरी नाटकों की रचनाकार कौन है बताइए चौपट चपेट और मैंक मंजरी बढ़िया प्रशन है चौपट चपेट मैंक मंजरी नाटकों की रचनाकार आपक चपेट और मैंक मंजरी के रचनाकार आपको बताना है तो चौपट चपेट बोले सर चपेटा खेलते हैं किसोर किसोरियां चपेटा आपने देखा होगा गाओं आओं में है ना एक खेल होता है चपेटा है ना चपेटा और मैंक मंजरी किसोर इलाल गोश्वमी जी के नाटक माने जाते हैं पर उत्तर चला जाता है आपका एकी तरफ ये नंबर आपका बिलकुर सही हो जाता है ठीक है फिर अंगला कोश्चन यहाँ पर आता है दोस्तों अंगला कोश्चन आपको बताना होता है कि दुवेदी युक के सर्बसेश्ट प्रिगीत कार कौन माने जाते हैं दुवेदी युक के सर्बसेष्ट प्रिगीतकार कौन माने जाते हैं? रूप नारण पांडे, लोचन प्रिसाद पांडे, मुकुट धर पांडे या फिर किनमे से कोई नहीं? दुवेदी युक के सर्बसेष्ट प्रिगीतकार कौन माने जाते हैं? प्रशने किरमांग 29 और 29 दुवेदी युक के दोस्तो सर्बसेष्ट प्रिगीतकार माने जाते हैं? मुकुट धर पांडे, कौन माने जाते हैं? मुकुट धर पांडे, यानि कि आपका स्थी बिलकुल श प्रियोग किया, मुकुटधर पांडे ने स्वचंदता बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किया, स्वचंदता बाद के प्रबर्तक माने जाते स्रीधर पाटक, लेकिन स्वचंदता बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग करने बाले जो हैं, वो कौन है मुकुटधर पां पूजा के फूल इनकी प्रसिद्ध क्रतियां है रसकलस किसकी रचना है यह उत्तर आपको बताना है दोस्तों यानि कि रसकलस के रचना कार कौन है यह आपको चैन करना है प्रशन क्रमांग 30 का आंसर स्रीधर पाठक आयोध्या सिम्पाद्या हरियोद गया प्रसास सुकल सनेह या फिर मेत्री शरण गुप्त रसकलस किसकी रचना है यह सबी लोग आंसर बताना है खुरेशी जी बताइए रसकलस की रचना कार कौन है आपको पता है कि क्रशन सतक दोस्तों क्रशन सतक आयोध्या सिम्पाद्या हरियोद की पहली रचना माने जाती कौन सी क्रशन सतक और जो रसकलस है ये भी रचना किसकी है अयुद्धिया से उपाद्या हरियोद की इनकी रचना ये रचना दी है रसकलस की रचनाकार हैना अयुद्धिया से उपाद्या हरियोद गुण बंत है मंत स्रीधर पाठक की भारत भारती मैत्री श्रंगुपत प्रेम पचेसी गया परसा सुकल सनीही की है हरियोज स्रीधर पाठक तता मैत्री श्रंगुपता दिये दुबेदी है ना मंडल के कभी मान जाते दुबेदी युक के कभी मान जाते ठीक है मैत्री श्रंगुपती की प्रतिवा का विकास शरबादे किस साहित के रूप में देखने को मिलता है ये बताना ह उत्तर का आपको वतना है और मेहत्रीश रंगुप्त की प्रतिवा का विकास सरबाद किस आहित रूप में देखने को मिलता है तो वो मिलता है प्रबंदकार की रूप में प्रबंदकार की रूप में यानि बी नंबर आपका बिलको शही है बी नंबर बिलको शही हो जाएगा प्रबंदकार की रूप में इसको याद करेंगे है ना मेत्रीशन गुप्ति की प्रतिवा का विकास सरबाद एक प्रबंदकार की रूप में हिंदी सायत्ति में देखने को मिलता है ठीक है रंग में भंग 1909 जैदरत बद किसान बिकट भट गुरू कुल शाकेत भारत भारती जंकार यसोदरा द्वापर जैभारत पंचबटी हिडिमबा विश्णू प्रिया इस सारी की सारी रचनाय कुछ की माने जाती है मैं त्रीशन गुप्ति की इन रचनाओं को याद करना है दोस्तों त्रीशन गुप्ति की कौनसी रचना नाई का प्रधान नहीं है यह से भी सबी लोग क्या हो जाएगा मैत्रीश मैत्रीश रणगुप्ति की कौनसी रचना आपको बताना है कौनसी रचना नाई का प्रधान नहीं है यह रचना आपको चैन करना है तब आपका बिलकुँ सही है मैत्रीश रणगुप्ति की कौनसी रचना नाई का प्रधान नहीं है उत्तर सही है दोस्तों पंचबटी ठीक है पंचबटी 1925 साकेट 1931 यसोधरा 1932 है ना इन रचना को आपको याद रखना है और यह जो रचना है दोस्तों मैत्रीश रणगुप्ति की जो पंचबटी रचना है यह पंचबटी रचना क्या नहीं माने जाती नाई का प्रधान नहीं है यानि कि आपका उत्तर बी नंबर बिलकुट शाहिए बी नंबर आपको चैन करना है यहाँ पर ठीक है बी नंबर यह नाई का प्रधान नहीं माने जाती यह आपको याद रखने ना यसोधरा आपको पता है दोस्तों यसोधरा में महत्मा गोतम बुद्धी की पतनी यसोधरा का वर्नन है ये भी पता है ठीक है इनका दोस्तों खंड काब माना जाता है यसोधरा ठीक है बहुत बड़ी आप अब यहाँ पर अंगला कॉस्चन आपको चैन करना है कि मैत्री शलं गुप्ति की निम्नले खित काभ विक्रतियों का शही अनुक्रम क्या है गुप्ति जी के बारे में सभी को बताना है सभी लोग बताएंगे बताईए में थ्रीशन गुप्ति की काभ विक्रतियों का सही अनुक्रम आपको चैन करना है बताईए अर्सदीप जी, सुरेंद्रा हिरवार जी, रतन जी, सरोज जी, दार्सू जी, खुरेशी जी, हाँ चैन करेंगे सबी लोग, उत्तर क्या हो जाएगा, मैत्री सनगुप्ति की निमलेकित काब विकृतियों का सही अनुकरम आपको चैन करना है क्या उत्तर सही हो जाएगा, मैत्री सनगुप्ति की निमलेकित काब विकृतियों का सही अनुकरम आपको बताना है तो दोस्तो सबसे पहले इनकी पंचबटी, साकेत, यसोधरा और द्वापर की रचनाय आती है यहाँ पर याद रखना है दोस्तो इनकी पंचबटी, रंग में भंगन 1909 मानी जाती है जैद्रतवद 1910 मानी जाती है, भारत भारती 1912, किसान 1917, पंचबटी 25, हिंदू 27, हैना और बिकटवट 1929 यह क्रम में भी पूचे जाती हैं दोस्तो, ठीक है, यह आपको याद रख लेना है, यह पूची जाती है गुरुकुल 1929 में जंकार 1929, साकेत 31, यसोधरा 32, द्वापर 1936, सिद्राज 1936, जैभारत 52 और विश्नुप्रिया 1957 मानी जाती है तो यह रचना है हमेशा पूची जाती है, ठीक है, सभी लोग याद करना रक्षे, सरवाजी, रीता जी, ठीक है, अब यहाँ पर आपको बताना है, रंग में भंग नामक काब किर्थी के रचेता कौन माने जाती हैं? प्रशन करवां 34, रंग में भंग बताना है, बताइए, जल्दी से लिखना है, कुछ नहीं हुआ है, मीनाक्ची जी, रतन जी, रंग में भंग नामक काब किर्थी के रचेता बताना है, एक इंच मुस्कान, है ना, मन्नु भंडारी और राजन र्यादों की एक इंच मुस् ठीक है, विसाल जी, रंग में भंग नामक काब किर्थी के रचेता आपको चैन करना है, और उत्तर सही हो जाएगा आपका क्या, मेतली सरण गौप्त है, मेतली सरण गौप्त है, क्यानि कि सी नमबर सभी लोगों को पता है, रंग में भंग आपका बिलकुल सही आंतर हो जा कि C, आपने जो चैन किया है, विल को राइट आनसर है, रंग मैं भंग, नाम किर्थी राजबूतानी आनवापन, ऐसा भी क्वूश्चन कई बार आता है दोस्तों, कि निमने मैंसे बताईए, कि राजबूतानी आनवापन की कथा पर आधारत, कौन सी रचना है तो वो है दोस्तों इनकी रंग मैं भंग रंग मैं भंग यह आपको याद रख रहे ना है ऐसा question आता और मैंने आपको बताया भी था खड़ी बोली हिंदी के प्रतम महा कभी येचijn करिये कौन मान जाते हैं कभिता, कौमोदी, उद्धाव, चरित, प्रिये प्रवास या फिर लोकायतन खड़ी बोली हिंदी का प्रताम महाकाब कौन सा है खड़ी बोली हिंदी का प्रताम महाकाब सबी लोग बताएंगे और यहाँ पर आपका बिलकुल सही आंसर है प्रिये प्रबास है ना प्रिये प्रबास यानि सी नमर आपका बिलकुल सही है ठीक है कलपना जी ओम प्रकास जी हर्षवी जी सी नमर आपका खड़ी बोली हिंदी का प्रतम महा कब माना जाता है प्रिये प्रबास और खड़ी बो 24 इस भी में आयोध्यासमिपाद्य हरियोद द्वारा रचेत प्रीय प्रवास हिंदी खड़ी वोली का प्रिता महाकब है और अगर आप से question पूछा जाए कि हिंदी खड़ी वोली के प्रिता महाकब इकौन है तो महाकब इकौन होंगे जो महाकब लिखेगा यानि कि उत्तर कह चला जाएगा अधिया से मुपाद्या हर योद की तरफ ठीक है अंगला कॉस्चन आपकी स्क्रीन पर है कौन सा काब गरंथ नहीं है काब गरंथ कौन सा नहीं है बैदेही बनवास है ना या फिर पतेक भारत भारती या फिर रसक रंजन कौन सा काब गरंथ नहीं है ये आपको सबी को आमंत्रन सबी को जाएगा कुरेशी जी है ना बहुत वड़ी जा निवनमया से कौन सा काप गरंत नहीं है तो ये नहीं माना जाता रसक गरंजन कौन सा नहीं माना जाता रसक गरंजन यानी सी नमबर आपका बिलकुल सही है सी आपका सही है ठीक है आप सबी लोग उत्तर देंगे है ना सी नमबर रसक गरंजन आपका बिलकुल सही हो जाएगा तिक है अब यहांपर आते हैं यहांपर आते दोस्तों रसक्य रंजन काब जरंथ नहीं है तो यह भारत भारती राष्टकवी मैंतुशलंग उप्ठ द्वारा 1212 में रचिछत काब जरंथ भारत भारती है तिक जिसमें गुप्त जी ने देश प्रेमेवर राष्टियता की स्वर दिया है और इसी कारण भारत भारती रचना को अंग्रेजी सरकार द्वारा ठीक है जब तकर लिया गया था और दोस्तो राम कता प्राधारेतकाब भृकर्ण्त है एक कौंसा बैदेही बनवास और पतेक राम ररच्ट्रपाटी की एकाब भृकर्ट्टी है इनको आपको याद रखेना बात कर लेते हैं दोस्तों काई की अब आपको बात करना है साकेत महाकाब का सरवादिक मारमिक सर्ग आप से पूछा गया तो यह उत्तर सभी लोग कमेंट में उत्तर बताएंगे अब ठीक है उत्तर आपको बताना है और भी दूसरे कमेंट आपके नहीं आने चाहिए अब ठीक है साकेत महाकाब का सरवा सरवाद एक मारमेक सरग माना जाता है और उत्तर आपका हो जाता है डी नंबर डी आपका बिलकुल चाही है ठीक है आप सभी लोग ध्यान देंगे कमेंट में उत्तर बताने का कोणगों गलत बता रहा हम पूरा देख रहे हैं साकेत महाकाब सरवाद पर आधारत यह भी आपको याद रखने ना ठीक है यह याद रखना है और दोस्तों औरुज़ु क्ईश्च हो सब्सक्राइब और लिकषे पर रोड़ा लिकरत का मुन सा माना जाता रोड़ कि शुख़े नहीं सा माना जाता है सबी लोग बताए और उत्तर हो जाएगा दोस्तो चौके चौपदे आणि कि स्ती नम्मर आपका बिलकूर साही है और स्ती आपका बिलकूर साही हो जाता है स्ती आपने जो बताया बिलकूर राइट आंसर है चोके चौपदे, रस कलस, बैदेही बनवास, चुभिते चौपदे, पद्म प्रासून, प्रीये प्रवास, ये सारी की सारी रचनाय माने जाती हैं, दोस्तों किसकी माने जाती हैं, आयोध्या सम्पाद्या हरियोद की, खड़ी बोली के प्रतम महा कभी कहे जाते हैं, आयोध जाते हैं ये प्रश्न किरमांग के 39 का उत्तर आपको बताना है स्रीधर पाठक हरियोद मैतली सरंगुप्त या फिर इनमें से कोई नहीं दुवेदी युक्के संपूर्ता है बताइए पृति निदी कभी कौन माने जाते हैं चार विकल्पें दोस्तों मैंने आज बताया था आपको कि दुवेदी युक्के जो माने जाते हैं संपूर्ता है पृति निदी कभी वो माने जाते हैं कौन माने जाते हैं मैतली शरंगुप्ते मैतली शरंगुप्ते क्यानी सी नम्मर आपका मैतली शरंगुप्ते बिलकुल सही हो जाएगा मैतली शरंगुप्ते आपको भारत भारती में किस भावना की रूप रेका प्रस्तुत है यह उत्तर आपको बताना है बताइए तो यहाँ पर सीधा सीधा है भारत भारती में किस भावना की रूप रेका प्रस्तुत है तो आपका उत्तर हो जाता है रास्ट्रिय भावना रास्ट्रिय भावना की र राष्ट्रिय भावना की कारण दोस्तों जो है किसको गुप्त जी को राष्ट कभी की उपाधी भी मिलीती महत्मा गांधी द्वारा ठीक है बिलकुल शाही बहुत बढ़िया अंगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों रतना क्रत गंगा उतरन रतना क्रत गंगा आउतरन की रिचना कार कौन है तो गंगा में आउतरन लेने बाला बोले से रतन ही होगा कोई ठीक है तो यह 41 का अंसर बताना है सबी लोग लाइक जरू कर देना और जिन भी सात्यों को एडवीशन लेना है दोस्तों कोर्स में वो एडवीशन लें है ना सेल्फ इस्टडी क क्लासेस है ना और दोस्तों लग जाना है अपनी पढ़ाई में एप को डाउनलोड करिए कोर्स में एडवीशन लेना है तो कोर्स में एडवीशन लीजिए ठीक है और अपनी तैयारी विवस्तित करिए पढ़ाई करिए जूनियर टेट वाले हों है ना या फिर दोस्तों आ आपने CGT, PGT, UK, LT वाले या मास्टर केडर वाले हों सभी तो ये गंगा उत्रण किस चंद में लिखा गया ये आप से पूछा गया तो आपने लगाया है रोला रोला यानी सी नमबर आपका बिलको सही है दुवेदी युक के ब्रजभासा के कभी जगनात दास रतना करने ग्रहस्त जीबन का जैसा सुंदर चित्रण सुरदास में मिलता है वैसा ही आधुने काल के किस कभी में एह मिलता है ये आपको बताना है 42 को अंसर बताना है ठीक है प्रियोग बात के पूरे वीडियो आएंगे सेकेंड बैच का जो टेस्ट है प्रियोग बात के आपको पूरे वीडियो पढ़ना है सत्रा तारीक को सेकेंड बैच का टेस्ट होगा है ना और भक्ति काल में ग्रेश्ट जीवन का जैसा सुन्दर चित्र सूरदास में मिलता है बैसा ही आदुने काल के किस कभी में मिलता है तो वो कभी हैं दोस्तो कौन मैतली सरणगुप्त है है ना मैतली सरणगुप्त है क्यानि की उत्तर चला जाता है डी की ओर ठीक है दुबेदी युगीन जो मैतली सरणगुप्त जी हैं दोस्तो हैना इनकी र बताना है कि हिंदी भासा के मानकी करण की द्रश्टी से कौनसा योग सरवाद एक महत्पून योग था कौनसा योग था जो सबसे महत्पून था हिंदी भासा के मानकी करण आपने देखा होगा दोस्तों कि खड़ी बोली कि जो पून प्रतिष्टा हुई वो हुई कब कब हु वासा इंदी वासा के मानकी कणकी द्रस्टी से कौन सा योग सरवधिक माद पूर्ण की द्रश्टी से दोस्तो दुवेदी योग सब्सका इसका स्रेप पूरी तरह से आचार महावीर पिरसाद दुवेदी को जाता है स्रस्वती पत्रिका को है दुवेदी जी बरतनी सुद्धिता उचित सब्दों ब्राम चिन्नों के प्रियोग इत्यादी पर विसेश जोड दिया करते थे ठीक है और भारतेंदु युग को नव ज चंदका प्रिवेश चायाबाद की प्रमुक देन है मुक्तक चंदका ठीक है और परंपरा में दोस्तों हटकर नए भाव वोदों का प्रिकासन प्रिगति बात की प्रमुक अपलब्दी है ये तो आपको पताई है मुक्त चंदका ठीक है किसान की रचनाकार कोने किसान बता रचनाओं को मैंने बहुत अच्छे से यात करवाया है आप लोग पढ़ते रहिए उन रचनाओं में दोस्तों किसान की रचनाकार आपको बताना है तो किसान की रचनाकार माने जाते हैं कौन बुलिसर किसान मैथी बोता है क्या बोता है गीति क्या जी मैथी बोता है मैथी है यह आपका सई है रंग किसान रंग में भंग जैदरतबद बिकट भट है ना पिलासी का युद्ध गुरू कोल साकेत पंचबटी सिद्धराज ठीक है यह सोधरा यह सारी रचनाय माने जाती हैं दोस्तों किसकी मैत्री शरंगुप्त की और यह दुवेदी युक के कभी माने जाते हैं गुप्त जी राष्ट कभी भी इने कहा गया और राष्ट कभी इने दोस्तों इनकी प्रिसिद्ध रचना 1912 में जो प्रकासित हुई थी वो रचना ठीक है उसके कारण दोस्तों इने प्रिसिद्धी के कारण इने राष्ट कभी की उपादी दीती किसने दीती रा सर्ग बड़ा मारमिक सर्व माना जाता है और मिला और लक्षमन से संबंदे दोस्तों यह बहुत ही मारमिक सर्ग है इसको भी आपको याद रखेना है अब आपको बताना है उत्तर बताना है कलपिना जी कि साकेत में कितने सर्ग हैं यह उत्तर आपको चैन करना है चैन करिए श अगर साकेत में पूछे हैं तो साकेत में 12 सर्ग हैं अगर कामाईनी में पूछा जाता तो 15 सर्ग हैं अगर प्रिये प्रवास में पूछा जाता तो 17 सर्ग हैं है ना और रामचेत मानस में पूछा जाता तो 7 सर्ग हैं है ना ये हमेशा पूछे जाते हैं कामाईनी में 15 सर्ग साकेत में वारा सर्ग प्रिये प्रवास में सत्रा सर्ग है ना और राम चेत मानस में साथ सर्ग एक question आते हमेसा इनके लिए तयार रहना है और दोस्तो अंगला question है आपका कि खड़ी बोली का प्रतम महा कब कौन सा है बड़ीया प्रशन है अगर आपसे कभी महा कभी भी मैंने आपको बताया कि कभी खड़ी बोली का प्रतम महा कभी अगर पूचा जाए तो महा कभी के सकते हो मस्ती से पढ़ाएंगे मंजदार तरीके से पढ़ाएंगे कभी आपको नहीं लगे का कि हम पढ़ाई कर रहे हैं हस्ते हस्ते है ना और मुस्कराते मुस्कराते आपको बहुत सारी चीज़ें याद हो जाएंगी आपको खुद पता नहीं चलेगा कि हिंदी साहित हो कितना याद गया है है ना खड़ी-बोली का प्रतम महाकाब प्रिये प्रबास प्रिये प्रबास भी नम्मर यहाँ तो केबल अपन प्रैक्टिस से पड़ते हैं दोस्तों टेस्ट लगाते हैं पुस्तक से पड़ते हैं यह ना बाकी आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाया जाता है दोस्तों कहाँ पर एप में बिस्तृत भी पढ़ाया जाता है प्रिक से भी पढ़ाया जाता है सारी चीजें प्रिये प्रबास को खड़ी बोली का प्रतम महाकाब माना जाता इसके रचेता हरियोद हरियोद माने जाते हैं है ना ये भी याद रखे ना साकेत महाकाब दोस्तों मैत्री श्रंगुप्त का है कामाईनी महाकाब जैसंकर प्रसाथ का है और लोकायतन महाकाब की रचेता भी कौन है शुमित्रा अनंदन पंते जिने प्रिकृति का चितेरा कभी कहा जाता है जिने दोस्तों जो है इनकी रचना ज अब तो कोयस की कालीमा को मैट दो एना निजदेश को जीवन सहत तनमन धन एना तथा धन भैट दो बैस्यों सुनो ब्यापार सारा मिठ चुका है देश का सब धन विदेशी हर रहे हैं पार है क्या किलेस का ये उपरयुक्त पंक्तियों की रिचनाकार कौन मार जा यैसी कौन अंग्रेजों के समय एसी कौन बात करेगा जिसमें दम होगी जो राष्ट दोस्तों राष्ट भावना से लिखेगा वो ही करेगा है ना तो राष्ट भावना से लिखने वाले जो कवी थे कौन? कौन थे मेतली शरणर गुपते यानि कि आपका उत्तर बी नमर मेतली शरण गुप्त बिल्कुर चाहिए हो जाएगा ओ परियोक्त पंक्तियों के रिचनाकार मेत्री श्रंगुप्त जी भारत भारती रंग में भंग बेकटकेड इनकी अनरचनाय हैं तथाई राष्ट कभी के पत पर आसीन हैं है ना ये तो बिल्कुर चाहिए है ठीक है प्रिये की काभ पंक्तियां इसका भी की हैं बताइये काभ पंक्तियां आपको चैन करना है रामनरा इस तरपाठी या पैर लाला भगवान दीन की ऐसे कौंसे साथी हैं दोस्तों जिन्वाने अभी तक सेल्फ एस्टैडी क्लासेस का एप डाउनलोड नहीं किया आप डाउनलोड करिए दोस्तो जल्दी दोस्तो फिरी आपके लिए test series चलाई जानी है है ना हिंदी साहित की दोस्तो रोज अपन 20 question की एक test series में तयार करवा रहा हूं वो तयार आपको रोज एक फिरी सभी के लिए उपलब्ध होगी रोज 20 question की test series आपको करवाई जाएगी है ना तो जिन भी सात्यों ने self study classes का app डाउनलोड नहीं किया वो जरूर कर ले हैं फायदा ही होगा आपके लिए है ना जिनको course में अडवीशन लेना वो course में अडवीशन ले करके पढ़ सकते हैं और यहाँ पर आपका बिल्कु सही उत्तर है राम नरेश त्रपाठी यानि बी नम्मर आपका बिल्कुर सही है भी आपका right answer हो जाते है पंक्तियां त्रपाठी जी की है त्रपाठी जी है ना और त्रपाठी जी की रचना यह आपको याद रखने ना मिलन सत्रा पथेक है ना मांसी स्वपन और कभिता कोमोदी कभिता कोमोदी भी आपको याद रखने ना अभी तक आपने रचनाय पढ़ी होंगी कि सर मिलन मांसी पथेक स्वपन यह रचनाय तो आपने पढ़ी है लेकिन अब कविता को मौधी भी आपको पता होनी चाहिए कि कविता को मौधी भी दोस्तो राम नरेश्टर पार्टी की रचना मानी जाती है इसको सभी लोग याद रख लेना ठीक है तो मिलन पतेक है ना मिलन पतेक मांसी श्वपन है ना और दोस्तो कविता कोमोदी आप से कई बार पूचा गया कि कविता कोमोदी की रचनाकार कौन है तो कविता कोमोदी की रचनाकार राम नरेश्तर पाठी है ना और दोस्तो क्या होता है ये राम नरेश्तर पाठी की कविता कुमोदी और राम रेश्टर पार्टी दुबेदी युक्के स्रेष्ट कभी मान जाते दुबेदी युक्के ठीक है बहुत बढ़िया मिलन के पत पर मांसी का स्वपन देखा हरियोम जी क्या वात है मिलन के पत पर मांसी का स्वपन देखा बिलकुल देखो भाईया हिंदी के मान की करत स्वरूप पर सबसे पहले किसने विदीबत विचार किया 49, 49 का उत्तर चैन करिए बताईए, हिंदी के मान की करत स्वरूप पर सबसे पहले किसने विदीबत विचार किया था ये बताना है, मान की करत, मान की करत के लिए बताना है और उत्तर क्या हो जाता है उत्तर बताना है और उत्तर का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कि दोस्तो हिंदी के मान की करत स्वरूप पर सबसे पहले किसने भी दिवत बिचार किया था तो वो किया था आचार महाबीर प्रसाथ दुवेदी ने इन्होंने हिंदी के मान की करत पर दोस्तों बिचार किया था यानि कि ये नमबर आपका बिलकुल सही हो जाएगा ए नमबर राइट आइसर हो जाएगा सभी लोग वीडियो को लाइक जुरू कर देना साथ यो जो भी हमारी साथ यो हैना हिंदी साहित से संबंदित हैं हिंदी के मान की क्रस्थ रूप पर संस्थापक कौन थे बताइए चार विकल्प नहीं दिये जाएंगी आज आपको आज आपको युत्तर बताना है सरस्थ पत्रिका के संस्थापक कौन थे थोड़ा सा आपसे कलने डिसकसन कलने आज बहुत हो गया आप लोगोंने बहुत हसा है और हसबाया भी बहुत है तो बताइए क्या हो जाएगा राइट आंसर सरस्थ पत्रिका के संस्थापक कौन थे संस्थापक बताना है सरस्थ पत्रिका के बारे में बात हो जाए सबसे पहले ये दोस्तों कासी से प्रकासित होती थी बाद में ये प्रयाग से है ना बाद में ये प्रयाग से प्रकासित चिंता मनी घोस आपका बिलकुश सही है चिंता मनी घोस इसके संस्थापक माने जाते हैं अब आपको दूसरा क्वेस्चन दिया जाता है कि दोस्तों स्रस्वती पत्रीका के प्रिथम संपादक कौन थे देखो कुछ लोग महाबीर पर साथ दुबेदी लगाए जा रहे हैं भ संस्थापक थे अब आप से पूचा कि प्रिथम संपादक कौन थे तो आपका उत्तर क्या होने चाहिए है ना प्रिथम संपादक कौन थे तो आपका उत्तर होने चाहिए बाबु स्याम सुंदरदास प्रिथम संपादक थे और आप से पूचा जाएगा कि 1903 में संपादक क महावी प्रसाद दुबेदी लगा के आते हो ऐसा नहीं करना है अब आपको हैना संस्तापक पूछे तो संस्तापक लगाना चिंता मणी घोस संपादक पूछे तो संपादक लगाना है दोस्तों प्रतम संपादक में स्याम सुंदर दास और 1903 में कौन बनेते तो क्या बैठे रहना बैठे रहना यहां महादुस कर्म है नियायार्थ अपने बंदू को भी दंड देना धर्म है और परियोक्त काब पंक्तियां किस गरंट से उध्रत मानी जाती है प्रश्न क्रमांग 50 50 बहुत बढ़िया सभी को धन्नवाद हैना सभी लोग कन्फ्यूज नहीं ह और दोस्तो नियायार्थ अपने बंदू को भी दंड देना धर्म है यह पंक्ति किसकी है इह पंक्ति आपको चैन करना है और आपने चैन किया है कि सर उत्तर हो जाएगा जय दरत बद आपका बिल्कुस सही आंसर हो जाएगा अधिकार को कर बैठे रहना यह महादुसकर्म है नियायर्त अपने बंदु को भी दंड देना धर्म है ये जो पंक्ती है ये जैदरतबद है ना ये आपको याद रखे ना और ये जैदरतबद के रचनाकार भी कौन मान जाते हैं बोले सर मैतली श्राणगुप्त है ये जैदरतबद और पर और कुरू छेत्र रस्मी रती ये दिनकर की रचना है अब आप से पूचा जाता है दोस्तों कि कुरू छेत्र की रचना कार कौन है रस्मी रती की रचना कार कौन है तो आप बताते हो दिनकर है ना और एक और confusion है रस्मी रस्मी रचना किसकी है तो रस्मी रचना दोस्तो महादेवी बर्मा की है और रस्मी रथी रचना किसकी है तो ये दिनकर की है confusion नहीं होना है ना इनकी जो रस्मी रचना है दोस्तो ये बोध धर्म से प्रभावित मानी जाती है किसकी महादेवी बर्मा की रस्मी र प्रभावित्ती महादेवी बर्मा और उनकी कौनसी रचना प्रभावित्ती तो वो थी रस्मी है ना अपने इनकी पड़ी है ना दोस्तो निहार रस्मी नीदजा है ना और सांध गीत दीप सिका ये सारी रचना आती महादेवी जी की और उनकी दोस्तो यामा पड़ी है अप लेखिका जिने की दोस्तों किसी किसी पुस्तक के लिए किसी रचना के लिए किसी रचना के लिए ग्यान पीट पुरुषकार मिला था तो वो लेखिका थी कौन सी कौन सी थी महादेवी बर्मा कभी आप से कॉस्चन बनेगा कि हिंदी साहित में एक मात्र लेखिका जिने की कि जी की रचना थी फिर उसके बाद 1972 में मिला दोस्तों किसे और बसी के लिए और बसी रचना किसकी थी दिनकर जी की और एक और बसी काब रचना जैसंकर पिरसाथ की भी है और बसी एक दिनकर की भी है कन्फ्यूज नहीं होना बहुत सारे लोग यहां कन्फ्यूज हो जाते हैं और 1978 में मिला था कितनी नाव में कितनी बार के लिए और 1982 में मिला था किसे महादेवी बर्मा को यामा के लिए इन सारी को आपको याद रखना है दोस्तों ठीक है हम कौन थे क्या हो गए और क्या होंगे अभी आओ बिचारें आज मिलकर ए समस्याये सभी वो परियुक्त काभ किस कभी की मानी जाती हैं बताइए चार विकल्प में प्रश्ण किरमांग 50 बन का अंसर आपको चैन करना है कि हम कौन थे क्या हो गए और क्या होंगे अभी ये पंक्ती किसकी है ये पंक्ती सबी लोग बताना है और उत्तर क्या हो जाएगा ये पंक्ती कहां से ली गई दोस्त तो और ये पंक्ती आपने बहुत बढ़िया तरीके से बताया है कि सर ये जो पंक्ती है ये पंक्ती मैत्री शनंगुप्त की है यानि कि B नम्मर आपका मैत्री शनंगुप्त बिलकुल सही आंसर है जिन भी सात्यों ने बताया उनका अंसर बिलकुल सही है हैना B नम्मर आपका राइट अंसर हम कौन थे ए समस्याएं है ना सभी बाग के पंक्तिया माने जाती हैं दोस्तों गुप्त जी की और प्रकासन काल की दश्टी से मेत्री श्रंगुप्त के काब गरंतों का सही अनुकरम आपको बताना है बताईए प्रशन किरमांग चार और चार में आपको पता ह है चार में बताना है दोस्तों आंसर क्या हो जाएगा मेत्री श्रंगुप्त के काब गरंतों का सही अनुकरम चैन करना है जो भी हमारे साथी जूनियर टेट एकजाम की तैयारी कर रहे हैं मैं एक लास्ट में बहुत अच्छी टिप्स भी दूँगा है ना पढ़िए और न दोस्तों सबी के लिए जादा नहीं है क्यूंकि तीन तीन चार-चार हजार आपको हिंदी साहित में लग रहे हैं लेकिन दोस्तों यह अपना क्या चलता यहाँ पर पुलिस स्दामा पांडे का प्रजातत्र चलता है चीक है तो बारा सो रोपे में आप दोस्तों आज ही अनुकरम क्या है तो अनुकरम है जैदरतबद पंच बटी यासो दरा और विश्नुप्रिया यह इनकी दोस्तों क्रun ह्याते है जैदरतबद दस पंच बटी पचीज यासो दरा था थीज है न और practically विष्रुप्रिया संतावन यह मने जाते हैं तो इनके लिए तो मोले सरा हम तयारते पहले से तो यहाद रख रहे ना दोस्तो कभी-कभी जैदर्थृफपत59 क्याति कार क्षिना क मैसरी स्रावति कैसो काब माना जाता है इसको भी याद रख लेना है ठीक है अब यहाँ पर याद रखेंगे कि विश्नु प्रिया की रिचनाकार कौन है तो विश्नु प्रिया विश्नु प्रिया याद रख लेना कई बार दोस्तों कन्फ्यूज होते लोग पुलिसर रसिक प्रिया रसिक प्रिय केसव दास है ना रशिक प्रिया केसव दास और दोस्तों विश्नु प्रिया विश्नु प्रिया के दोस्तों मैत्री शड़ंगुप्ति की कभी प्रिया कभी प्रिया की रिचनाकार भी कौन मार जाते हैं केसव दास ठीक है बहुत बढ़िया तरीके से दोस्तों आज अपने प कौनसा है ये तो आपको पता ये प्रिये प्रवास है सभी को पता है ठीक है मेत Physics ूरंग ते के दोस्तों रचनाह में निकी रचना दोस्तों ली जाती है कि चुबते चौबते हैं की पद्म प्रिसून है चौके चौपते एक कॉस्चन आपके लिए है आपको बताना है कि अयुद्या सेमपाद्या हरियोत की प्रतम रचना कौन सी थी जल्दी से बताईए ये बहा कभी कहे जाते हैं खड़ी बोली के प्रतम महा कभी चैन करिए और कमेंट में लिखे भटाक से देखते हैं सबसे पहले कौन उत्तर ब प्रतम थी प्रतम कौन सी थी ये बताईए और प्रतम रचना के बारे में पूचा गया तो प्रतम रचना कौन सी थी हरियोत जी की बताईए मंजु यादव जी रबिंद्र जी करम संदू जी रस्मी सिंग जी बताईए सुनील सर्मा चीता देवी जी बहुत बड़ीया अंस इसको याद रखेंगे किसने सतक रचना थी दोस्तों किसकी आयोध्यास से मपाद्या अर्योध की ओर ही प्रतम रचना मानिस आती है इनकी ये आपको याद रखेना है ठीक है बहुत बड़िया शभी लोगोंने राई टाइंसर बताया है क्रस कलस नहीं थी इनकी पहली इनकी पहली थी क्याशने सतक याद रख लेना कन्फ्यूज नहीं होना क्याशने सतक इनकी प्रतम रचनाती हरियोद जी की इन्हें कभी समराट भी कहा जाता है इन्हें क्या कहा जाता है कभी समराट कभी समराट की उपादी दी गई थी दोस्तो नांगरी प्रचारनी सबाद्वारा किसे अयुद्या सिमपाद्या हरियोद को याद रख लेना हरियोद जी के बारे में और दिबस का आउसान समीपता गगन ता कुछ लोहत हो चला किस कभी की पंक्तियां हैं ये आपको चैन करना है कल सुबे साले नौवजे पूरा दुवेदी योग की एक पूरी किलास आएगी दोस्तों सुबे साले नौवजे मेरातन किलास आएगी है ना उसको भी आप देखें पूरा दुवेदी योग के लिए आपको बेप्रेसित किया जाएगा एक बार में दुवेदी योग को कम्प द्यासे उपाद्या हरियोद की है, दिबस का उसान समीपता गगंता कुछ लोहे तो चला, ये पंक्ती हरियोद की है, और उत्तर हो जाता है, ए नमबर, ठीक है, ये जिन्हों ने बताया, खड़ी बोली का प्रतम महाकाब, लेकिन दोस्तो, इस प्रिये प्रवास के लिए, प् डाउनलोड कर लें, self study classes, ठीक है, आपको क्या करना है, आपको दोस्तों क्या करना है, play store में सर्च कर लेना है, self study classes, ठीक है, तो आप self study classes अगर डाउनलोड कर लेते हो, तो दोस्तों आपके लिए course भी launch किया गया, हिंदी साहित का, बहुत ही अच्छा, सबसे अच्छा course अभी तक आपको कहीं नहीं मिलेगा, ऐसा course दोस्तों सब तरीके से आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, दोस्तों बहुत सारे student को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है, या फिर कर भी लिया है, तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे हैं, तो मैं आज उनको बता दूं कि यह जो प्लेश्टोर में आपको इस प्रकार से देखेगा, यह self study classes, ठीक है, यह play store में आपको self study classes का app देखने बाला है, ठीक है, यह image उसमें डली है, यह icon, यह logo उसमें डला है, ठीक है, अब दोस्तों इसको install करना है, यहां से आप install करेंगे, ठीक है, अब install करेंगे तो बहां पर आपको number मांगेगा, Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा, तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे,